महाराश्टर की राजनीती में क्या होने वाला है और उदव ठाकरे को अभी कितना नुकसान छेलना है ये तो भवेश ही जाने लेकिन हाल फिल हाल उनके सभी सियासी दाउं उल्टे पड़ रहे हैं और मुख्यमंत्री एकनात शिंदे उनसे 20 सावित हो रहे हैं अब कबर है कि शिंदे ने उदव के परिवार में भी तगली सेंध मारी की है जानकारी के मुताबिक दिवंगत बाल ठाकरे के पोते निहार ठाकरे उपचुना में चाचा उदव ठाकरे के उमिदवार के खिलाब चुना प्रचार करते ही नजर आएंगे निहार का कहना है कि एकनाथ शिंदे के नेत्रतों वाले धड़े का समर्थन करते हैं और अंधेरी इस्ट उपचुनाब में उनकी पार्टी के समर्थन में प्रिचार करेंगे बतादे की अंधेरी इस्ट विधानसवा सीट पर 3 नवंबर को होने वाले उपचुनाब में शिंदे खेमे के समर्थन वाली भाजपा ने मुर्ची पटेल को मेदवार बनाया है तो वही ठाकरे गुट ने रितुजा लटके को मैदान में उतारा है उद्धव शिंदे गुट के बीच में शिव सेना पर अधिकार को लेकर सुप्रिम कोर्ट में लड़ाई चल रही है शिंदे ने इसके लिए नामी वकीलों को मैदान में उतारा है शिंदे को इस कानूनी ठीब में निहार भी शामिल है निहार का कैना है कि वह अपने दिवंगत दादा की विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं और इसके लिए उन्होंने मुख्यमंत्री शिंदे का समर्थन किया है निहार ठाकरे, बाल ठाकरे के बेटे, बिंदु माधव ठाकरे के बड़े भाई थे एक सड़क दुरगटना में उनका निधन हो गया था बतादे कि दशेहरा रैली के दौरान निहार ठाकरे ने एक नाथ शिंदे के साथ मंच साज़ा किया था इससे पहले उद्दव के बड़े भाई जैदेव की पूरपत्नी इसमिता ने भी शिंदे के साथ मंच साज़ा किया था तो वहीं दूसरी और मुंबई के अंधेरी विधान सबा उप्चुनाव को लेकर एक नया टुिस्ट आ गया है मने से प्रमुक राज ठाकरे ने डिप्टी सीम देवेंदर फड़नवीस को पत्र लिख कर अपील की है कि बीजेपी अपने उमेदवार को वापस ले ले और दिवंगत विधाक रमेश लटके की पत नहीं रितुजा लटके को निर्विरोज चुने जाने का मौका दे उनने अपने पत्र में लिखा है कि दिवंगत विधायक एक अच्छे कारी करता थे उनके राजनेतिक प्रवास के वे गवाह रहे हैं अगर बीजेपी अपने उमेदवार वापस ले लेती है तो ये रमेश लटके को यही सची स्रधान जली होगी अंधेरी पिधान सबा उपचुना में उमेदवारी वापस लेने का कल आखरी दिन है ऐसे में बीजेपी अपने उमेदवार मुर्जी पटेल का नाम वापस लेती है या नहीं ये देखने वाली बात होगी देवेंद्र फड़नबीस ने इस बारे में अपनी प्रतिक्रिया दी है उन्होंने कहा कि उमेदवार के घोशना भी हो चुकी है अरजी भी भरी जा चुकी है इस स्टेज में आकर राजठाकरी पत्र लिख रहे हैं बतादे कि राजठाकरे कल अचानक सीम शिंदे से वर्षन निवास में जाकर मिले थे मुंबई पीजेपी अध्यक्ष आशिश शेलार की भी आज राजठाकरे से मुलाकात हुई इसके बाद राजठाकरे ने देवेंद्र फड़नविस को पत्र लिखा है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें